SantokBen. Porbandar, जिसे गांधी जी के जन्म के लिए जाना जाता है, ये स्थान हर भारतवासी के लिए पूजनीय है। लेकिन आपको जानकर हैरानी होगी कि गांधी जी की अमन और शांति की राह पर चलने वाले इस शहर पर नब्बे के दशक में जुर्म का भी कहर था और इस शहर पर कहर बरसाने वाली lady Don थी santokben jadeja. आइए जानते हैं santokben jadeja के बारे में। santokben jadeja की कहानी सभी अपराधियों से अलग है। संतोष अपने पति के साथ काम की तलाश में पोरबंदर आई थी। इनके पति का नाम सरमन जाडेजा था। कहा जाता है कि जुर्म की दुनिया में कोई ऐसे ही कदम नहीं रखता है, हर किसी की अपनी अपनी दास्तां होती है। बताया जाता है कि संतोष शर्मा के पति सरमन जाडेजा एक मील मजदूर थे। उस मील का ये नियम था कि वहां हफ्ता वसूला जाता था, जिस वजह से सरमन और उसके साथियों ने स्ट्राइक कर दी। इस स्ट्राइक को तोड़ने के लिए मील के मालिक ने वहां के गैंगस्टर देवू वाघेर को हायर किया। सरमन जाडेजा ने गुस्से में आकर उस गैंगस्टर को मार डाला। पहले लोग देवू से डरते थे, वहीं सरमन के नाम का सिक्का चलने लगा। देवू का सारा काम भी सरमन के हाथ आ गया। 1986 में सरमन के दुश्मनों ने गोली मारकर उसकी हत्या कर दी। हत्या की खबर, खबर जैसे ही सरमन के भाई, जो कि लंदन में रहता था, उसको मिली तो वो भारत आकर अपनी गैंग बनाने की बात करने लगा। दूसरी तरफ santokben ये नहीं चाहती थी कि उसके परिवार से अब कोई भी इस धंधे में आए, इसलिए उसने ऐलान कर दिया कि वो अपने पति की जगह लेगी। संतोष ने दुश्मन गैंग के हर सदस्य को मारने का ऐलान किया। इसके लिए उसने हर खून पर 1 लाख का बड़ा इनाम रखा। 14 लाशें गिरी और इस कत्लेआम के बाद santokben Godmother के नाम से प्रचलित हो गई। संतोष का कहर सिर्फ गुजरात में ही नहीं था, बल्कि उसका कनेक्शन अंडरवर्ल्ड डॉन करीम लाला से भी था। फिरौती, मर्डर, हत्या और भी कई संगीन अपराध में संतोष शामिल थी। इसके बाद संतोष ने राजनीति का रुख किया, लेकिन उसका काला धंधा चलता रहा। उसके गैंग में 102 सदस्य हो गए थे तथा उन पर 525 मुकदमे दर्ज थे। इनमें से 9 खुद santokben के ऊपर ही थे। santokben पर 1999 में Godmother नाम से फिल्म भी बनी, जिसमें santokben की भूमिका में शबाना आजमी दिखी थी। राजनीति में आने के साथ-साथ santokben कई बार जेल भी गईं तथा उन पर कई हत्या के आरोप भी लगे। अंत में 31 मार्च 2011 को दिल का दौरा पड़ने के कारण उनकी मौत हो गई। ऐसे ही जुर्म से जुड़ी घटनाओं के बारे में जानने के लिए जुड़े रहिए Dainik Rajeev Times के साथ। नमस्कार।